फाइलिंग की है कौन सा एप्लीकेशन दिया आपने?
देखिए, Supreme Court में हमने दो याचिकाएँ फाइल की हैं, दो interim एप्लीकेशंस फाइल की हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो वज़ू टैंक का एरिया sealed area है, उसको इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 12 मई 2023 को वहाँ पे ASI सर्वे के जाँच के आदेश दिए थे, जिसके खिलाफ अंजुमन इंतजामिया Supreme Court गया था और Supreme Court ने 19 मई 2023 को उस पर रोक लगा दी थी। Supreme Court में जो पास्ट हियरिंग हुई थी तो उसमें हमने ये बात रखी थी कि उस स्टे को वेकेट किया जाए और माननीय Supreme Court ने कहा था इसके लिए आप यथोचित जो अप्रोप्रिएट एप्लीकेशन है वो कोर्ट में फाइल करिए। तो आज हमने उस स्टे वेकेशन की एप्लीकेशन माननीय Supreme Court में दाखिल की है। साथ ही साथ हमने ये मांग की है कि जो sealed area है वहाँ पे ASI को उसके फीचर्स स्टडी करने के लिए पूरी छूट दी जाए, उसको excavation करने की इजाज़त दी जाए और बिना शिवलिंगम को डैमेज किए हुए उसकी साइंटिफिक स्टडी और जाँच के आदेश दिए जाएँ। ये दोनों याचिकाएँ आज Supreme Court में हमने डाली हैं और आगे आने वाले समय में मुझे उम्मीद है कि उसकी जल्द से जल्द सुनवाई होगी।
कोई तहखाने की भी आपने वो जो मांग की है कि उसमें
हमने मांग की है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में और सर्वेक्षण के दौरान भी ये बात उभर के सामने आ रही थी कि वहाँ पे टोटल 10 ऐसे तहखाने हैं जो मौजूद हैं। उन 10 तहखानों में से दो ही तहखाने जो हैं वो खुले हुए हैं, एक एजाज जी के कब्जे में और दूसरा व्यास परिवार का तहखाना है। उसके अलावा आठ ऐसे और तहखाने हैं जो अभी मिट्टी जिसमें भरी हुई है और जो बंद है आर्टिफिशियल वॉल से, तो उसको भी खोलने के आदेश दिए जाएँ और ये वाली याचिका भी Supreme Court में हमने दायर की है।
तो याचिका से एक्सेप्ट हो गई है?
नहीं, आज हमने इसको फाइल किया है Supreme Court में और मुझे उम्मीद है आगे आने वाले समय में उसकी सुनवाई होगी।
ये जो वजू टैंक है ये इस याचिका से क्लियर हो जाएगा कि ये Shivling है या फाउंटेन है क्या?
बिल्कुल, देखिए हमारा ऐसा मानना है कि जो 16 मई 2022 को वहाँ पे Shivling बरामद हुआ था वो Shivling ही है, वो फाउंटेन नहीं है और अंजुमन इंतजामिया उसको फाउंटेन कह रहा है। तो जाहिर तौर पर बात है कि अगर एक पक्ष कह रहा है कि ये फाउंटेन है, दूसरा पक्ष ये कह रहा है कि ये Shivling है, तो उसकी सिर्फ और सिर्फ एक ASI जाँच से ही ये साबित हो सकता है। और अगर उसके फीचर्स स्टडी करने के, ये वर्ड को ज़रा नोट करिएगा, अगर उस एरिया के फीचर्स स्टडी करने की छूट ASI को दी जाएगी तो बिना उस जगह को डैमेज किए हुए सिर्फ दीवारें हटा के जो आर्टिफिशियल वॉल्स हैं वो पूरा साबित हो जाएगा कि वो Shivling की क्या लेंथ और ब्रेथ है और उसके नीचे क्या-क्या चीज़ें मौजूद हैं। और इस पूरी एक्सरसाइज में कोई ना डैमेज होने वाला है स्ट्रक्चर को। और ये जो बात हो रही है ये वजू टैंक एरिया की बात हो रही है, जो मस्जिद का पार्ट भी नहीं, नहीं मस्जिद के बाहरी हिस्से का एरिया, एक तरह से कह सकते हैं आउटर कोर्टयार्ड है, तो वहां पे जांच की मांग कर रहे हैं।